Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूँ दो बहुत ही बेहतरीन और पॉपुलर ईयरबड्स जो कि अमेजोन में आपको है ना जो कि 700 के अंडर देखने को मिल जाते हैं। तो ये मैंने अमेजोन से जो कि सिक्स थर्टी नाइन रुपीज़ में परचेस किया और ये जो कि अमेजोन से मैंने जो कि फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ में परचेस किया हुआ है। तो आप देख सकते हो जैसे अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, कोई एट एटी नाइन रुपीज़ में सेल कर रहा है, कोई नाइन नाइन्टी नाइन में सेल कर रहा है। तो जो सेलर से मैंने परचेस किया हो तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। तो ये वाला ईयरफोन जो कि pTron bassbuds lite देखने को मिलता है और ये वाला जो कि WECOol Moonwalk देखने को मिलता है। दोनों की रेटिंग भी बहुत ही अच्छी और मोस्ट सेलिंग ईयरबड्स आपको अमेजोन पे देखने को मिल जाते हैं। सो बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलता है, जैसे कि मैं आपको शो कर देता हूँ। दोनों का बॉक्स आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। दोनों के अंदर आपको सेम सेम चीज़ें देखने को मिलेगी, जैसे कि है ना एक यूएसबी केबल, ईयरबड्स और यूजर मैनुअल। तो ईयरबड्स की बात करें तो ईयरबड्स की क्वालिटी हमें WECOOL के अंदर ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिलती है एज कंपेयर टू जो कि पैट्रॉन। तो पैट्रॉन के अंदर आप देख सकते हो कुछ इस टाइप के आपको ईयरबड देखने को मिलते हैं और WECOOL के अंदर थोड़े स्ट्रॉन्ग और अच्छे क्वालिटी के ईयरबड्स देखने को मिलता है। और दोनों के अंदर आपको तीन तीन पैर के जो कि है ना ईयरबड देखने को मिल जाता है, जैसे कि दो पैर इस प्लास्टिक के अंदर है और दो पैर इन दोनों के अंदर लगे हुए हैं। सो इसे मैं रख देता हूँ साइड में। और यूएसबी केबल, यूएसबी केबल की लेंथ जो कि दोनों फिफ्टीन फिफ्टी सेंटीमीटर जो कि स्केल जितनी और यूजर मैनुअल आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं जो कि सबसे पहला है ना इसके डिज़ाइन के बारे में, जो कि ये पैट्रॉन कंपनी का ईयरबड्स है। तो ये मैट फिनिश के साथ में आता है। इसके साथ में आप देख सकते हो पैट्रॉन लिखा हुआ है। नीचे आप देख सकते हो चार्जिंग का पॉइंट देखने को मिल जाता है। इसके अंदर जो कि आपको चेक करना है कितनी बैटरी बची हुई है, तो ब्लू कलर की लाइट जलेगी मतलब हमारा जो कि बैटरी अवेलेबल है। जब रेड लाइट जलेगी तो मतलब बैटरी इस केस के अंदर डाउन हो चुकी है। और इधर आप देख सकते हो इधर बटन देखने को मिलता है, तो इस बटन पर प्रेस करने से आपको पता चल जाएगा। और केस की क्वालिटी की बात करें, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आपको जो कि केस देखने को मिल जाता है और मैट फिनिश देखने को मिल जाता है। और इधर आप जैसे जैसे ओपन करते हो इस टाइप से ओपन होता है और इधर हमारे दोनों ईयरबड्स लगेंगे। तो साइज़ की बात करें तो आप देख सकते हो टू इंच और वन सेंटीमीटर का आधा रहता है इतना आप देख सकते हो जो कि इसका ब्रॉड देखने को मिलता है। और हाइट की बात करें तो टू इंच और वन सेंटीमीटर इसका हाइट देखने को मिल जाता है। थिकनेस की बात करें तो आप देख सकते हो वन इंच का आपको इसका थिकनेस देखने को मिल जाता है। और इधर आप देख सकते हो जैसे कि ये आपको है ना जो कि WECOOL कंपनी का देखने को मिलता है। तो WECOOL और pTron का बहुत ही डिफरेंट आपको साइज़ में देखने को मिलेगा। सो ये देख सकते हो ये आपको डिफरेंट देखने को मिलता है। तो इस pTron के अंदर फोर हंड्रेड एम एच की बैटरी, WECOOL के अंदर थ्री फिफ्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलता है। पर दोनों को मैंने यूज़ किया, दोनों की कितनी बैटरी लाइफ है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। अब मैं ये WECOOL का ओपन कर लेता हूँ। तो WECOOL का आप देख सकते हो इधर आपको मैग्नेट लगा हुआ है, तो कभी भी आप इसे बंद करोगे तो ये स्टक हो जाएगा, बाद में फिर ये ओपन नहीं होगा। उसी तरह इधर कोई मैग्नेट नहीं लगा हुआ, पर ये आप देख सकते हो इधर इंजन्स लगे हुए हैं। तो जैसे हम इसे बंद करेंगे तो साउंड आएगा और जिस तरह हम किसी चीज़ को बंद करते हैं बॉक्स वगैरह को, उस तरह हमारा ये बॉक्स बंद हो जाता है, एकदम टाइटली बंद होता है। दोनों के केस बहुत ही अच्छे क्वालिटी के बने हुए हैं। और इसे मैं ओपन करता हूँ। WECOOL के अंदर आप देख सकते हो सामने आपको है ना बैटरी लाइफ का इंडिकेटर देखने को मिलता है। जैसे कि pTron के अंदर आपको इंडिकेटर देखने को नहीं मिलेगा, बस आपको लाइट के थ्रू अंदाजा लगाना पड़ेगा कि बैटरी अभी डाउन है या फिर बैटरी फुल है। तो लाइट ब्लू है मतलब बैटरी फुल है, और जब लाइट रेड हो जाएगी तो बैटरी मतलब कम हो चुकी है।
सो देख सकते हो इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। पैटर्न के अंदर आप देख सकते हो ये एक मैग्नेट के थ्रू जो कि है ना स्टक हो जाता है, तो इसे भी मैं साइड में रिमूव कर देता हूँ और केस की क्वालिटी आपको दिखा देता हूँ। तो इस टाइप का आपको केस क्वालिटी देखने को मिल जाती है। और पीछे के साइड में आप देख सकते हो इधर आपको वी कूल की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। नीचे के साइड में आपको चार्जिंग का पोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों में माइक्रो यूएसबी चार्जिंग सपोर्ट है और इसके अंदर कोई भी आपको है ना जो कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं देखने को मिलता। और आप फास्ट चार्जर के थ्रू इसे चार्ज करो तो भी उतना ही टाइम लेगा और नॉर्मल चार्जर के थ्रू भी चार्ज करो तो भी इतना ही टाइम आपको देखने को मिल जाएगा। और बैटरी लाइफ की बात करें तो इसके अंदर आपको फोर हंड्रेड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, इसके अंदर थ्री फिफ्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। ये थोड़ा सा वजन में ज़्यादा है, ये थोड़ा सा वजन में कम है। और इधर जैसे कि मैं ईयरबड्स निकाल देता हूँ, ईयरबड्स को भी कंपेयर करके आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं ईयरबड्स की डिज़ाइन शो कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाता है ईयरबड्स का। और इधर मैं वी कूल के ईयरबड्स भी शो कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो वी कूल के ईयरबड्स आपको कुछ इस टाइप के देखने को मिल जाते हैं। तो जब भी आप है ना इसे ऑन करोगे तो सेम इसमें भी जैसे कि रेड और ब्लू कलर की लाइट है, तो इसे भी मैं जो कि वी कूल वाले को भी ऑन करूँगा तो आप देख सकते हो रेड कलर की आपको लाइट देखने को मिलेगी, ब्लिंक होएगी। तो इससे आपको कनेक्ट करना रहेगा, तो आपके डिवाइस में जो कि वी कूल करके आ जाएगा। वी कूल को कनेक्ट करो, जब पैट्रॉन को कनेक्ट करोगे तो पैट्रॉन जो कि ब्रांडिंग का नाम देखने को मिलेगा और ईजिली उसी तरह कनेक्ट हो जाएगा। अब कनेक्टिविटी की बात करें, दोनों के अंदर 5.0 जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी सपोर्ट है, दोनों का रेंज भी सेम है। दोनों आप देख सकते हो जैसे बॉक्स के ऊपर 10 मीटर का रेंज दिया हुआ है, पर आपके डिवाइस से आप 25 फीट दूर हो तब तक आपको वॉइस क्लियर आएगा। इसके बाद में उससे दूर जाओगे तो आपको वॉइस के अंदर जो कि थोड़ा सा ब्रेक देखने को मिल जाता है, मतलब वॉइस कट सकती है, बीच बीच में थोड़ी वॉइस नहीं आएगी। और बॉक्स के ऊपर जो कि 10 मीटर 10 मीटर के हिसाब से 33 फीट हमारा होना चाहिए, पर 25 फीट तक हमारी वॉइस क्लियर आती है। और ऊपर आप देख सकते हो ऊपर आपको बटन देखने को मिलता है, इसके अंदर भी बटन देखने को मिलता है। इन दोनों ईयरफोन्स के अंदर आपको जो कि ईयरबड्स के अंदर बटन देखने को मिलता है और इसके अंदर पैटर्न वाले के अंदर भी आप देख सकते हो आपको बटन देखने को मिल जाता है ईयरबड्स के अंदर। तो अब बात करते हैं आप जैसे कि फुल चार्ज करने के बाद में कितना आवर तक आप म्यूजिक सुन सकते हो। तो ये जो कि मैंने पैट्रॉन वाली यूज़ किया, तो इसके अंदर आप फाइव आवर ट्वेंटी मिनट तक जो कि कंटिन्यू फुल चार्ज करने के बाद में म्यूजिक सुन सकते हो। इसके बाद में आपको मैसेज आएगा बैटरी डाउन का, जैसे कि साउंड आएगा बैटरी डाउन का, battery is low, battery is low. उसके बाद में टेन मिनट चलेगा, उसके बाद में बैटरी जो कि डाउन हो जाएगी। और ये वी कूल वाले की बैटरी लाइफ की बात करें, जैसे कि आप कोई भी म्यूजिक प्ले कर रहे हो तो थ्री आवर फोर्टी फाइव मिनट तक आप कंटिन्यूसली इससे थ्रू सुन सकते हो। इसके बाद में आपको बैटरी लो करके आपको सुनाई देगा बार बार। इसके बाद में टेन मिनट में आपका जो कि बैटरी डाउन हो जाएगा। तो इसके अंदर बॉक्स के ऊपर जो कि फोर आवर बताया गया और इस पैट्रॉन के ऊपर जो कि सिक्स आवर बताया गया। तो दोनों में आप समझ लीजिए हाफ ऑफ आवर जो कि कम है बैटरी लाइफ। तो जो बॉक्स के ऊपर बताया जाता है उससे हमें थोड़ा थोड़ा कम देखने को ही मिलता है। टॉक टाइम की बात करें तो वी कूल के अंदर आप टू आवर और फोर्टी फाइव मिनट तक जो कि आप कंटिन्यू फोन पे बात कर सकते हो और इसके अंदर आप जो कि फोर आवर टेन मिनट तक आप कंटिन्यू बात कर सकते हो। इसके बाद में आप देख सकते हो पैट्रॉन का बैटरी का डाउन हो जाएगा और इस वी कूल वाले का जो कि टू आवर फिफ्टी मिनट तक आप कंटिन्यू बात करोगे उसके बाद में वी कूल वाले का बैटरी डाउन हो जाएगा। अब चार्जिंग की बात करें, जैसे कि इस केस के अंदर हमें थ्री फिफ्टी एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, पर इसे आप फुल चार्ज करोगे तो तीन बार आपकी कंप्लीट चार्ज होएगी, इसके बाद में फिर इस केस की बैटरी डाउन हो जाएगी। और इधर आप देख सकते हो इसके अंदर फिफ्टी फिफ्टी एम एच का एक एक के अंदर हमें बैटरी बताया गया है, तो इसके अंदर हम तीन बार इसे चार्ज करते हैं हमारी इस केस की बैटरी डाउन हो जाती है। तो थ्री हंड्रेड एम एच तक मेरे हिसाब से इसके अंदर बैटरी है, उससे ज़्यादा नहीं है। और पैट्रॉन की बात करें तो आप देख सकते हो पैट्रॉन के अंदर केस के अंदर फोर हंड्रेड एम एच बैटरी दिया हुआ है, पर इसके आप देख सकते हो जैसे कि साढ़े तीन बार इसे कंप्लीटली चार्ज कर दोगे उसके बाद में इस केस की बैटरी डाउन हो जाएगी।
इसके बाद में आपको इसे चार्ज करना पड़ेगा। और इस ईयरबड को आपको दोनों ईयरबड को कंटिन्यू यूज़ करना, तो आप एक ईयरबड्स को जो कि है ना इसके अंदर चार्जिंग में लगा सकते हो और एक ईयरबड आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद में ये वाला का चार्ज उतर जाए तो ये वाला लगा सकते हो और ये वाला यूज़ कर सकते हो। तो इन दोनों के ऊपर बटन दिया हुआ है, तो आप एक ईयरबड एट ए टाइम पे भी यूज़ कर सकते हो, दोनों यूज़ करना चाहते हो तो दोनों भी यूज़ कर सकते हो। तो ये ईयरबड्स के अंदर बेनिफिट देखने को मिल जाता है दोनों ईयरबड्स को। जैसे कि मुझे ये सिंगल वाला यूज़ करना है, ये वाला मैं चार्ज में लगा देता हूँ, तो ये वाला मैं इसके अंदर चार्ज में लगा दूंगा और ये वाला मैं ऑन करके मेरे डिवाइस के साथ में कनेक्ट कर लूँगा, यूज़ कर लूँगा। तो इस तरह आपको ये जो कि ईयरबड्स को आप यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आपको बैटरी डाउन होने का चांसेस ही नहीं रहेगा और आप कंटिन्यू जो कि है ना इस ईयरबड्स को यूज़ कर पाओगे। अब जैसे कि मैं चार्जिंग में कनेक्ट करके दिखा देता हूँ, तो जैसे मैं चार्जिंग में कनेक्ट करूँगा तो आप देख सकते हो इस टाइप से आपको रेड लाइट देखने को मिलेगा। और इसके अंदर जैसे मैं चार्जिंग में कनेक्ट करूँगा तो आपको इधर इंडिकेटर शो होएगा कि कितना परसेंट रिमेनिंग इस केस के अंदर चार्जिंग है। और जैसे ये चार्जिंग फुल हो जाएगा तो ये जो कि इंडिकेटर भी बंद हो जाएगा। लेफ्ट और राइट का आप देख सकते हो इधर ये इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। और इस केस को मैं बंद कर देता हूँ और आप देख सकते हो केस के ऊपर जो ये क्वालिटी, ये प्लास्टिक क्वालिटी है, ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक कांच जैसा आपको देखने को मिल जाता है। तो जैसे बंद करोगे आप देख सकते हो आपको है ना इधर कितना परसेंट रिमेनिंग बैटरी इस केस के अंदर वो शो हो जाएगा। वेट की बात करें तो pTron वाला थोड़ा सा वेट में ज़्यादा देखने को मिलता है और WECOOL वाला थोड़ा सा हमें हल्का देखने को मिलता है, क्योंकि इसके अंदर फोर हंड्रेड एम एच बैटरी और इसके अंदर थ्री फिफ्टी एम एच बैटरी है। और इधर आप देख सकते हो जैसे WECOOL वाले के अंदर आपको है ना अंदर रेड कलर की लाइट भी दिखेगी, जैसे कि चार्जिंग हो रहा है, और इसके अंदर आपको कोई भी बाहर नहीं दिखेगा, बस नीचे एक ब्लू कलर की लाइट दिखेगी कि इसके अंदर ईयरबड चार्ज हो रहे हैं। और दोनों के अंदर जैसे कि कंप्लीटली चार्ज हो जाते हैं तो ऑटोमेटिकली ये लाइट बंद हो जाएगी और ये वाली लाइट बंद हो जाएगी, तो ये केस की तरह भी वर्क करेगी और चार्जिंग केस की तरह भी वर्क करेगी। तो आपको ऐसा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि जैसे आपने चार्जिंग कंप्लीट होने के बाद में इसे बाहर निकाल दो, दूसरी जगह रख दो, ऐसा कुछ भी नहीं। इसी के अंदर रहेगी तो भी कोई इशू नहीं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। अब साउंड क्वालिटी की बात करें तो मेरे हिसाब से इस pTron के अंदर बेस क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलती है इस WECOOL से। और बाकी जो कि है ना वॉइस वगैरह कॉलिंग वगैरह की बात करें तो एकदम सेम क्वालिटी है, कुछ भी ज़्यादा चेंजेस नहीं, बस बेस इसके अंदर हमें ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाते हैं pTron वाले के अंदर। अब फिटिंग की बात करें तो कौन से वाले जो कि प्रॉपरली ईयर में फिट होएगा, तो आप pTron कंपनी के जो ईयरबड्स ये परचेस करोगे तो ये छोटे से लेके बड़े कोई भी हो सभी के ईयर में एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में परफेक्टली फिट हो जाएगा। पर इधर आप देख सकते हो ये व्यू WECOOL वाले आप परचेस करोगे तो ये हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं कि आपके कान में फिट होएगा कि नहीं होएगा। तो ये मैं आप देख सकते हो जैसे कि मैं साइज़ शो कर देता हूँ, इतनी आपको साइज़ देखने को मिल जाता है। मैं एक नॉर्मल ईयरफोन जो कि सैमसंग का आपने ईयरफोन देखा ही रहेगा मोस्ट ऑफ द पीपल ने, इसके साथ में मैं कंपेयर करके आपको शो कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो इतना आपको देख सकते हो इतने चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। तो ये WECOOL वाला कभी कभार मेरे कान में थोड़ा सा ये बड़ा पड़ता है, मेरे भाई के कान में जो कि एकदम प्रॉपरली फिट हो जाता है। पर ये जो pTron वाला ये मेरे भाई के कान में और मेरे कान में भी एकदम प्रॉपरली फिट हो जाता है। तो pTron वाला आप देख सकते हो ये हमारे सैमसंग का ईयरफोन जो आपने देखा रहेगा काफ़ी बार पुराने मोबाइल के साथ में आया करता था, तो इससे और इसका साइज़ आप देख सकते हो इतना डिफरेंट देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी बार अमेजोन पे हमें इमेज इस तरह दिखता है, ऐसा लगता है कि बस ये इतने साइज़ का ही हमारा ये ईयरबड्स रहेगा, पर ये ईयरबड्स आप देख सकते हो इससे डेढ़ गुना जो कि साइज़ में बड़ा है। सो आई होप मैंने सारी चीज़ें इस वीडियो में कंपेयर कर ली है। तो कुछ भी चीज़ मैं भूल गया रहूँगा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, तो मैं आपको बता दूंगा।
जो कि मैंने अमेज़न से परचेज़ किया और दोनों मुझे 650 के अंडर मिल गए। तो अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, 899 कोई 799 कोई 999 में सेल कर रहा है। तो जो सेलर से हमने परचेस किया उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिए। और आप ये वीडियो 2022 में या फिर 2023 में देख रहे हो, लेट देख रहे हो, तो जो कि ये ईयरबड्स सिक्स सिक्स मंथ में न्यू न्यू ईयरबड्स आते रहते हैं, तो इसके जो लेटेस्ट वाले वर्जन रहेंगे तो इनकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे न्यू लॉन्च हो गए तो आप डिस्क्रिप्शन जरूर एक बार चेक कर लेना। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, तो ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। जैसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you so much for watching this video.